हेलो फ्रेंज वेलकम टो अससी मेकर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जनल अवेनेस के इंपॉर्टेंट टॉप 20 अमसे के डिटेल में डिसक्स करेंगे यह जनल अवेनेस की सीरीज का पार्ट 180 है जो कि आपके आने वाले रिल्वेंटी पीसी, गुरुप डी, अससी सीजे करेंगे, तो चलि स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट क्रिशन, उससे पहले दोस्तों आज का थोट जाल लेते हैं, आज का थोट हैं, प्रैक्टिस काइंडनेस ओल डे टु एवर्रीबडी और यूवल रेलाइज यू आर अल्रेडी इन हेवन नाव, दोस्तों इसका मलब य इन चित्रकार ने महात्मा गांधी पर चित्रों की एक श्रिंखला बनाई थी, तो दोस्तों उनका नाम है अतुल डोलिया, दोस्तों प्रैख्यात चित्रकार अतुल डोलिया इन्होंने जो है महात्मा गांधी पर चित्रों की एक श्रिंखला बनाई थी, याद रखिएगा उनका नाम है गोपाल कृष्ण गोखले दोस्तों गोखले जो है अपने राजनेतिक दर्शन में सच्चे उधारवादी थे और वे जो है दोस्तों संभाव और मृद्धु न्याय प्रियता में विश्वास करते थे दोस्तों उन्हे पोन विश्वास था कि देश का पुनरुधार राजनेतिक उत्तेजना के भवंदरों में नहीं हो सकती वे साध्य और साधन दोनों की पवितरता में विश्वास करते थे और गोखले जो हैं दोस्तों गोखले के इनी विचारों से प्रभावित होकर गांधी जी ने उन्हें अपना राजनीती कुरू बना लिया याद रखिए का दोस्तों और दोस्तों ये वीडियो कैसे लगा बताईए का जरूर अगर आपको वीडियो अच्छा लगाया तो SSC Maker को लाइक कीजिए सब्सक्राइब करें और शेयर करना बिल्कुल न भूले नेस्ट किशिन पर चलता है दोस्तों हिंद स्वाराज गांधी जी द्वारा रचित एक पुस्तक का नाम है मूल रचना जो है दोस्तों 1909 में गुजराती में थी जिसे गांधी जी ने अपने इंग्लैंड से दक्षण अप्रिका की यातरा के समय पानी के जहाज में लिखी और दोस्तों यह जो है इंडियन ओपीनियन में सर्व प्रिथम प्रकाशित हुई और इसमें माहत्मा गांधी ने सपस्ट किया कि भारतियों की सयोग से ही भारत में ब्रिटेस आसन इस्थापित किया गया था याद रखिए का दोस्तों नामस्ट किशिन पर चलते हैं दोस्तों माहत्मा गांधी ने भारत के सवतनता संगर्ज के दोरान 1917 में चम्पारन यानि बिहार में सत्यगरा है प्रारम किया और यह जो है गांधी जी का भारत में पहला सत्यगरा था याद रखिए का दोस्तों नामस्ट कृशिन पर चलते हैं हमारे नेक्स्ट इंपॉर्डिन क्यूशन है रॉलेक्ट एक्ट फर्स डैश में पारित किया गया था तो दोस्तों वे हुआ था 1919 में दोस्तों भारत में बढ़ रही क्रांतिकारी गतिव विद्यो को कुचलने के लिए सरकार ने 1917 में नियायदी सिडिनी रॉलेक्ट की अध्य मुकदमा चलाया जेल में बंद रख सकती थी इसलिए जो है दोस्तों इस कानून को बिना वकील बिना अपील बिना दलील ठीक है इन सब कानून कहा गया याद रखिये गर दूस्तों पूर्डन खिशन है किस तो हार के दिन जलिया वाला बाग हत्या कांड हुआ था तो दोस अप्रेल 1919 को पिसाकी के दिन अमरे सरके जलिया वाला बाग में जो है एक सालवजिनिक सबह बुलाई गई थी जहां जो है जनरल रेजी नार्ड एडवर्ड हैरी डायर ने निहती शांती पूर्ण भीर पर गोलिया चलबा का लगपक एक हजार लोगों की हत्या कराई थी सरदार उधम सिंग दोस्तों मार्च 1940 में पंजाब के क्रांतिकारी नेता उधम सिंग ने जलिया वाला बाग के नर सरहार का बदला लेने के लिए इस हत्यकान के समय पंजाब के गवर्णर रहे सर माइकल ओडायर की लंडन में हत्या कर दी थी जिसके लिए उन्हें गिरिफ हमारा नेक्स्ट इंपॉर्डन केशन है सोतंतरता संगर्स के दोरान हुए असयोग आंदोलन की परिकल्पना में यह शामिल नहीं था बताईए दोस्तों क्या है वह है तो वह है आम दंगे दोस्तों असयोग आंदोलन एक अकस्त 1920 को अपचारिक रूप से प्रार्म किया गय कांदी जी ने और सयोग आंदोलन शुरू होने के एक वर्ष के भीतर स्वाराज अवेतनिक पर दोस्तों करने का नारा दिया दोस्तों सरकारी स्कूलों और कॉलिजों का वहिशकार किया जाए नेक्स्ट है वकीलो द्वारा नयाय लोग का वहिशकार किया जाए फ़िर फोर्थ है दोस्तो विदेशी समानों का श्रैकर बोहुंत है उसका भहिशकार किया जाए लास्ट है दोस्तो जो theor susumich call 수 वर्ग थे वो जो हैं दोस्तों मेसोपर्टामिया में जाकर नोकरी करने से इंकार करें याद रखिए का दोस्तों नास्ट किश्चिन पर चलते हैं हमारे नेक्स्ट इंपॉर्डन किश्चन है 1915 से 16 में स्थापित होम रूल लीके निम्न में से किसकी सहाय के काई के रूप में काम करती थी तो दोस्तों वे है भारती रास्टे कॉंग्रेस दोस्तों भारत में होम रूल अंदोलन प्रार्म करने के लिए एनी पैसेंट ही उतरदाई रही और दोस्तों एनी पैसेंट ने सितंबर 1916 में मदरास में होम रूल लीक की स्थापना की दोस्तों हालकी यह जो है इससे पहले तिलक ने अप्रेल 1916 में पूना में होम रूल लीक की स्थापना की थी फिर भी दोनों आपसी सयोग से अलग-अलग शेत्रों में काम करती थे और ये होम रूल लीक भारती है रास्टे कॉंग्रेस की अनोशंगी संगठन के रूप में कारे करती रही दोस्तो एनी बेसेंट को इंडियान नेशनल कॉंग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन जो की दिसंबर 1917 है उनकी पृथम महिला अध्यक्ष चुना गया याद रखिएगा दोस्तो नास्ट किशिन पर चलते हैं हमारे next important question है स्वाराज पार्टी के संस्थापक कौन थे तो दोस्तो उनका नाम है मोतिलाल नहरू दोस्तो आसायों का अंदोलन की आज सफल तके बाद स्वाराज पार्टी यानि कॉंग्रेस खिलापत स्वाराज पार्टी इसका जो गठन है मार्च 1923 में सीयार दास और मोत सायों के प्रति अपनी जो वचन बद्धता है उसको धोराया याद रखिएगा दोस्तों नास्ट क्रिशन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट इंपॉर्डन क्रिशन है 1928 में गणित स्वार इंडियन लीग के अध्यक्ष कौन थे तो दोस्तों वह है स्री निवास आयंकर दोस्त सचीव के रूप में नियुक्ति हुए थे नियुक्ति हुई थी इनकी याद रखिएगा दोस्तों नेक्स्ट क्रिशन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट इंपॉर्डन क्रिशन है 1927 के साइमन कमिशन का बाहिशकार किया गया था तो दोस्तों क्यों किया गया था क्योंकि सरकार ने इसकी समेक्षा हेतु दो वर्स पूरी मलब दो वर्स पहले ही जो है नवंबर 1927 में साइमन कमिशन की नियुक्ति कर दी और जॉन साइमन की अध्यक्स्ता में गठित इस आयोग में जो है दोस्तों कुल साथ सदस्से थे चुकि दोस्तों इसमें सभी सदस्से जो है अंग्रेश थे इसलिए भारतियों ने जो है इसे श्वेट कमिशन कहकर इसका बहिशकार और विरोध किया दोस्तों साइमन कमिशन तीन परवर 1928 को बंबई पहुचा याद रखिएगा नास्ट क्रिशन पर चलते हैं हमारे नेक्स्ट इम्पॉर्डन क्रिशन है 1928 में बार बार डोली तालुके में जो है गांदी वादी अंदुलन और सत्याग्रे को प्रयाप सफलता मिली और यहां महता बंदु सरी के गांदी जी के अनुयाईयों ने 1922 से ही निरंतर अभ्यान चला रखा था दोस्तों 1928 में जो है यहां क्रिशक अंदुलन का नेत्रित्व जो है वल्लब भाई पटेल ने किया जो बार डोली सत्याग्रे के नाम से प्रसेद हुआ दोस्तों इसी अंदुलन के सफलता में जो है इसी अंदुलन में सफलता के कारण पटेल को जो है बार डोली की महिलाओं ने सर्थदार की उपादी प्रतान की थी याद रखिए का दोस्तो नाक्स्ट क्रिशिन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट इम्पॉर्डन क्रिशिन है सविन्ने अवग्या आंदोलन का पहला चरण नमक सत्यागरे या जो 1930 में डैस से माहत्मा गांदी की अतियंत लंबी पदियातर के साथ आरंब हुआ महत्मा गांदी ने 12 मार्च 1930 को अपना प्रसिद डांडी मार्च शूरू किया उन्होंने दोस्तों साबर्मती आश्रम से 68 चुने हुए साथियों के साथ सत्यागरे के लिए कूज किया और 24 दिनों की लंबी यात्रा के बाद उन्होंने 6 अपरेल 1930 को टांडी में सांकेतिक रूप से जो है नमक कानून भंग किया और इस प्रकार जो है नमक कानून तोड़कर उन्होंने अपचारिक रूप से सविन्य अवग्या अंदोलन का शुभारम किया याद रखेगा दोस्तो और दोस्तो ऐसी इंट्रस्टिंग वीडियो और के लिए एससी मेकर को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए सब्सक्राइब करें और शेयर करना बिल्कुर ना भूले हर सुसर साथ सैट्स पेच पे कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की कि भी हल्प हो सके तो दूसरों की भी हल्प कीजिए दोस्तों स्टों नस्ट क्रिशन पर चलता है हमारा नेक्स्ट इंप्ड पॉर्ण क लिल्क और रहा है कि समेलन कब शूरू हुआ था तो दोस्तों वय हुआ महात्मा गांधी ने कॉंग्रेस के एकमात प्रतीनिदी थे उनके रूप में हिस्सा लिया और इसके अलावा जो है सरोजनी नाइडू और मदन मोहनमाल भी इन लोगों ने भी जो है दोस्तों समेलन में हिस्सा लिया था याद लखिएगा दोस्तों नास्ट केशिन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट इंपॉर्डन केशिन है प्रांतिय चुनाव यानी प्रोविंसल जो इलेक्शन है प्रोविंसियल एलेक्शन कब किस साल में भारते ब्रिटिस भारत में आयोजित किये गए थे तो दोस्तों वैं थे 1936 से ल अपने प्रतिद्वंदी दलों का सफाया करते हुए पांच प्रांतों जिनमें शामिले दोस्तों मदराज, बिहार, मद्दे प्रांत और बरार, सयुक्त प्रांत और ओडिसा इनमें जो है पूर्ण, भहुमत प्राप्त किया और कॉंग्रेस बंबई लगबग जो पूर्ण प्रांत 6 प्रांतों में भारतिय रास्टे कॉंग्रेस ने अपने मंत्री मंदल कठित किये और ये प्रांते दोस्तों मदराज, मंबई, मद्दे प्रांत, उडिसा, बिहार और सयुक्त प्रांत दोस्तों बाद में जो है पश्रिम, पश्रिमोतर, प्रांत और असम में ठीक ह ग्यों के साथ मिलकर गडबंदन मंत्री मंदल बनाए याद रखेगा नास्ट क्रिशन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट इम्पॉर्डन क्रिशन है सुभाष चंद्र बोस के पिता कौन थे तो दोस्तों उनका नाम है जानकी नाथ बोस दोस्तों सुभाष चंद्र बोस का जो जन चलते हैं हमारा नेक्स्ट इम्पॉर्डन क्रिशन है 1949 में इंडियन नेशनल कॉंग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किसका गठन किया तो दोस्तों वह है फॉर्वर्ड ब्लॉक दोस्तों 1939 में त्रीपूरी संकट के बाद कॉंग्रेस की अध्यक्सता से त्याग पत्र के पश्चात सुभाष चंद्र बोस ने फॉर्वर्ड ब्लॉक की स्थापना की और यह जो संगठन है दोस्तों यह संगठन वामपन थी विचारधारा पर अधारित था याद रखिएगा दोस्तों नास्ट क्रिशन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट इम्पॉर् अभियान इसके तहट जो है दोस्तों पराजित प्रेटिस सेना के भारति सेनिकों को शामिल किया गया और आई एन ए ठीक है आई एन ए का जो विचार है दोस्तों विचार सूत्र क्याने पितम सिंग एवं फूजी वारा इनों ने दिया जबकि दोस्तों कैप्टन मोहन ने उन्हें प्रतम नेत्रत वर्प्रदान करने का साहसे कारे किया याद रखेगा दोस्तों नास्ट क्रिशन पर चलते हैं हमारा लास्ट इंपॉर्डन क्रिशन है अजाध हिंद फोज यानि इंडियान नेशनल आर्मी आई एन इसका गठन जो है दोस्तों कब किया गया था बताईए तो दोस्तों व्य हुआ था 1942 में याद रखेगा तो दोस्तों यह थे जनरल आवैनेस के इंपॉर्डन टॉप 20 MCQ, Most Important Questions, I hope यह वीडियो आपको पसंद आया है, यह वीडियो कैसा लगा, कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा, पसंद आया तो अपने Study Relative Group में शेयर जरूर करें, और SSC Maker को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना बिलकूर न भूले, आज के लिए बस इतना ही, Thank you so much दोस्तों!